हेलो दोस्तो, वेलकम टू इंट्रीगिंग यूनिवर्स दोस्तो, हम अपनी आम जिंदगी में ना जाने कितने ब्रैंड्स और कमपनी से आमना सामना करते हैं कई बार इनी ब्रैंड्स के नाम जुबान पर लाते हैं और तो और कई बार जरूरत पढ़ने पर इनी ब्रैंड्स के आइटम्स भी खईते हैं लेकिन हम में से कुछी लोग ये जानते हैं कि कौन सा ब्रैंड के इस ब्रैंड का राइवल है यानि की दुश्मन है आज की वीडियो में हम बात करेंगे लिस्ट आफ टॉप राइवल ब्रैंच के बारे में तो चलिए दोस्तो बिना देर करें आज की वीडियो शुरू करते हैं फोर्ड वर्सेस फरारी दोस्तो ये दो कमपनीज हमेशा से राइवल कमपनीज नहीं थी समय 1960 का था और दोनों कमपनीज अपनी अपनी जगा पे बहुत अच्छा बिजनस कर रही थी एक दिन फोर्ड के वाइस प्रेसिटेंट ने हेंडि फोर्ड टू को ये सेजस्ट करा कि उनको फरारी कमपनी खरीद लेनी चाहिए ताकि लीमेंस रेस में हिस्सा लेकर फोर्ड की सेल्स बढ़ जाए ये एडिया हेंडि फोर्ड को काफी अच्छा लगा और वे फरारी के ओफिस पहुच गये और एंजो फरारी को ये एडिया ओफर करा ओफर सुनने के बाद एंजो फरागी ने हेंडी फोर्ड की इंसल्ट करते हुए ये कहा कि फोर्ड सस्ती और छोटी गाड़िया बनाता है और वे उनके लेवल का नहीं है वे सिर्फ यही नहीं रुके पर उन्होंने हेंडी फोर्ड पे कमेंट करते हुए कहा कि हेंडी फोर्ड के साथ वे इसलिए बिजनस नहीं करना चाहेंगे क्योंकि वे बहुत मोटे हैं अर्थार्थ उन्होंने वे डील रिजेक्ट कर दिया 24-2 को ये बात बहुत बुरी लगी और तबी से उन्होंने ठान लिया कि एंजो फरारी को इसका जवाब ज़रूर देंगे और उन्होंने अपनी खुद की रेसिंग कार उस साल की लीमेंस रेस में उतार दी लीमेंस रेस 24 गंटे की रेस होती है जो की विश्व की सबसे बड़ी रेस में गिनी जाती है जिसमें फरारी काफी सालों से जीतते आ रही थी फोर उस सल वाले रेस में फरारी से बहुत बुरी तरह हार गई पर उन्होंने हार नहीं मानी और मैनत करते रहे आखिर में जाके 1967 में उन्होंने केन माइल्स की मदद ली जो कि खुद पहले फरारी के लिए गाड़िया डिजाइन करते थी और उन्ही की मदद से 1967 वाले लीमेंस रेस में फरारी को हराके फोर्ड ने सिर्फ जीत ही नहीं बल्कि वो इज़त हासिल करी जो कि एंजो फरारी ने कुचल दी थी दोस्तों हॉलिवुड ने अभी हाली में एक फिल्म बनाई है जो कि इसी विशे पे अधारित है और इसे लोगों का खूब प्यार मिल रहा है फिल्म का नाम भी फोर्ड वर्सेस फरारी ही है नाइकी वर्सेस रीबाग समय 1984 का था नाइकी का बिजनस बहुत बुरी तरह से डूब रहा था उस साल के समर ओलमपिक्स में कार्ल लिविस ने नाइकी के जूते पहन के चार गोल्ड मेडल्स जीते पर उन्थ फिर भी नाइकी का मार्केट रीबाग के सामने फीका पड़ रहा था रीबाग अपने विमें स्नीकर्स के साथ मार्केट में धूम मचा रहा था कि उसी वक्त माइकल जॉर्डन के एंटरी होती है और नाइकी अपना दाव उन पे लगा देता है माइकल जॉर्डन के फेम के चलते उसी साल नाइकी के सेल्स आसमान चुने लग गए और यहीं नहीं बलकि आज तक नाइकी का मार्केट चला रहे है और हर साल दो बिलियन डॉलर्स का मार्केट लाकर देते है इसके बाद रीबाग की जीतो और कोशिशों के बाद भी वे कभी मार्केट में वापस नहीं आ पाया और अंत में वो यह दुस्मनी हार गया और 2004 में एडिडास ने रीबॉक को 3.8 बिलियन डॉलर्स में खरी दिया कोख वर्सस पेपसी 1980s के दशक में कोल्डरिंग्स और फास्ट पूड का चलन हुआ करता था कोख और पेपसी दोनों मार्केट में अच्छा पफर्म कर रहे थे कि जब कोख ने डिसाइड करा कि वे एक नया कोड़क लाउंच करेंगे जो कि पहले से जादा मीठा होगा परन्तु यह आइडिया कोका कोला वालों पे ही महंगा पड़ गया उस साल की मार्केट शेर्स सारी पेपसी की तरफ जाने लग गई चार लाग लोगों ने कोका कोला के खिलाफ कम्ट्रेंट कर दी मजबूरन कमपणी को कंजूमर से माफी मागनी पड़ी और तो और उनको अपना मार्केट कम करना पड़ा अपनी गल्ती सुदारने के लिए कोक ने अपना पुराना टेस्ट कोका कोला क्लासिक के नाम से वापस मार्केट में लाउंच कर दिया और देखते ही देखते पेपसी टॉप से सेकेंड में आ गया और कोका कोला नंबर वन पॉजिशन पाने में सक्षम हो गया दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही हम फिर नेक्स वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए इसे लाइक कीजिए और हमें सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ड कीजिए थेंक यू एंड गॉड ब्लेस ओल